राजस्तान में जल प्रदूशन और तेज उमस के कावड पुशकर सरोवर में पिछले एक सप्ता में हजारों मचलियों की मृत्यू हो गए इसको लेकर पंडे चंद्व शेकर शर्मा ने कहा कि तेज गर्मी के कावड उमस बन रही है और मचलिया मर रही है पुरोहित पहले घाटों की सफाई करते थे हमारी जिम्मेदारी थी कि हमारी जिम्मेदारी पर खड़े नहीं उतर पा रहे हैं जो भीशवर धालू आते हैं वो सरोवर में दान डाल कर चले जाते हैं उस कावड भी मचलिया मर जाती है तिर्थ राज पुष्कर में मचलिया मरने का दुर्भाग ये पूर्ण कार रहा है ये किसी कारण वस गर्मी की तेज गर्मी से भूमी की गर्मी से गेस बन रही है उस गेस से भी मर रही है कुछ यह आने वाले यात्री आता वगर डालते हैं दाना वगर डालते हैं उससे भ जान नहीं करते हैं पेले घाटों की सफाई वगर है तिर्थ प्रोईत करते थे हमारी जिम्मेदारी थी हम हमारी जिम्मेदारी पर खरे नहीं उतर रहे हैं चोती चीज प्रसासन भी लापरवाई वरत रहा है कि अब को क्या लेना देना कोई फंड आएगा तो कारी कराएंगे कोई खंड नहीं मिला तो तिर्थ का कोई विकास नहीं हो रहा है इसलिए तिर्थ राजपुषकर में मसलिया क्या मरी है आने वाले समय में मेरे को लगरा द बगवान सब को सलामत रखे इसी की हम प्रात्ना करते हैं